जनपर संबल की चंदोसी में विद्यूत विभाग का नीजी करण किये जाने के विरोध में विद्यूत करिमियों ने केंडिल मार्च निकाल कर अपना विरोध जताया। इस विशे में विद्यूत विभाग के करमचारी ने बताए कि कोबिट 19 के दुरान सभी सरकारी विभाग जनता की सेवा में लगे रहें जिसका सरकार द्वारा हम लोगों को नीजी करण के रूप में तौपा दिया जा रहा है। कोबिट काल में कि सारे सारजरिक और सरकारी लोगी जनता की सेवा के लिए अपनी जान की परवाह किया बिना हुआ है। चाहिए बिजली कर्मचारी हो चाहिए स्वास कर्मी हो या प्रसासर के लोगे हो और उसी करम में यह हमें उपहार सुरूप बिजली भ्या को प्रावेट करने के प्रयाश चला है। और उसके लिए 2020 इनर्जी सुधार लाया जा रहा है। उसके पहले यह केंद्री सरकार लारे उसके पहले उत्तर प्रदेश सरकार पुरवांचल कंपनी को पाज भागों में तोड़ करके छे भागों में प्रावेट करने पर तुली हुए हमारी कोई मांग नहीं है हमारी मा परिवार की चंता किये भी ना उन किसानों को और मजदूरों को बिजली मिले सब को बिजली मिले कहीं ऐसा नहों कि जैसे पहले हुआ करते इस लोगों की आई की समगरी बन जाए और हम जन सामान से बाहर हो जाए हमारे पूरवांचल एक डिसकॉम है उसको प्रावेट करने के लिए है जिसको किया जा रहा है सरकार के दुवारा जैसे हमारे ऐसी साब ने बताया है अभी भी इसको प्रावेट किया जाएगा जो की सरकारी उपकरम जो भी बनाया जाते हैं वो जनता की सेवा के लिए बनाया जाते हैं और कोविड काल की जो आपने दसा देखी है उस यह दिया गया है और इसमें पहली सर्थ यह भी रखी गई है कि जितने भी हमारे डिपार्टमेंट के जो मोस्ट जूनियर लोग है उनकी छटनी कर दी जाएगी इसके बाद यह लाए जाएगा